हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बौद्ध धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तरों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले आप ये जान लें कि हमने बौद्ध धर्म की संपूर्ण जानकारी इससे पहले वाले वीडियो में दे दी है और प्रश्न व उत्तरों से संबंधित भी हमने दो और भी वीडियो बनाए हैं जिनको पार्ट वन तथा पार्ट टू से बताया गया है। और ये बौद्ध धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तरों का तीसरा पार्ट है। तो हम बता दें कि यह वीडियो बौद्ध धर्म से संबंधित अंतिम वीडियो है। तो दोस्तों, हम यहाँ पर आपको ये बताना चाहते हैं कि हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको बौद्ध धर्म से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिलेगी, उनके लिए आप अलग से वीडियोस भी देख सकते हैं। तो चलिए, अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया? तो वो थे मोगलीपुत्त तिस्स। बौद्ध धर्म की कितनी संगीतियों का आयोजन किया गया? तो चार बौद्ध संगीतियों का आयोजन हुआ था। तो अगला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ, कब और किसकी अध्यक्षता में हुई? तो प्रथम बौद्ध संगीति वह राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में महाकश्यप की अध्यक्षता में हुई। तो देखिए दोस्तों, ये जो बौद्ध संगीतियाँ हैं ये कई बार पूछी जाती हैं और कोई भी परीक्षा हो जाए एक न एक प्रश्न इनमें से अवश्य आएगा, तो आप इनको अच्छे से पढ़ लीजिए। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ? तो प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ और आपके जो अजातशत्रु हैं ये हर्यक वंश के शासक थे। प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य था बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों, विनय पिटक तथा सुत्त पिटक में संकलित करना। अगला प्रश्न है, द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ, कब तथा किसके अध्यक्षता में हुई थी? तो द्वितीय बौद्ध संगीति वह वैशाली में तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में और सर्वकामिनी की अध्यक्षता में हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, द्वितीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई? तो द्वितीय बौद्ध बौद्ध संगीति है ये है कालाशोक के शासनकाल में हुई। और ये जो कालाशोक हैं ये कौन से वंश से थे, ये भी कई बार प्रश्न आते हैं आपके। तो वो था मतलब जो कालाशोक है ये शिशुनाग वंश के थे। द्वितीय बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? अनुशासन को लेकर मतभेद के समाधान के लिए बौद्ध धर्म स्थापित एवं महासांघिक दो भागों में बांटा गया। तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ, कब तथा किसके अध्यक्षता में हुई? तो तृतीय बौद्ध संगीति वह पाटलिपुत्र में और दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में तथा मोगलीपुत्त तिस्स की अध्यक्षता में हुई।
अगला प्रश्न है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ? तो तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन है यह सम्राट अशोक के शासनकाल में हुआ। और आप सब जानते हो जो महान सम्राट अशोक थे वो मौर्य वंश से संबंधित थे। तृतीय बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? तो तृतीय बौद्ध संगीति का उद्देश्य था संघ में भेद के विरुद्ध कठोर नियमों का प्रतिपादन करके बौद्ध धर्म को स्थायित्व प्रदान करने का प्रयत्न किया गया तथा धर्म ग्रंथों का अंतिम रूप से संपादन तथा तीसरा पिटक अभिधम्म पिटक जोड़ा गया। ठीक है, अगला प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ, कब और किसके अध्यक्षता में किया गया? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कुंडलवन में प्रथम शताब्दी ईस्वी में और वसुमित्र की अध्यक्षता में किया गया। अगला प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष कौन थे? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? चतुर्थ बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। जो शासक कनिष्क हैं वो कुषाण वंश से संबंधित थे। और हमारा अंतिम प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति के आयोजन का उद्देश्य क्या था? बौद्ध धर्म का दो संप्रदायों में विभक्त होना, हीनयान और महायान। धन्यवाद दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में बौद्ध धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ा और इसी प्रकार से इतिहास से संबंधित कोई भी जानकारी आपको प्राप्त करनी हो तो YouTube channel IndiaOldDays पे देखते रहें। आप हमें Facebook पे लाइक और शेयर कर सकते हैं और Twitter पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं तथा WhatsApp पे आप हमारी नवीनतम पोस्ट देख सकते हैं और नवीनतम पोस्ट देखने के लिए आप हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ सकते हैं।